अस्सलाम वालेकुम। आज जनवरी फर्स्ट नए साल की पहली तारीख है। जनवरी फर्स्ट Maulana Wahiduddin Khan साहब के जन्म की तारीख भी है, नए साल का आगाज़ है। लेकिन Maulana Wahiduddin Khan साहब नए साल को इस तरह नहीं लेते थे जिस तरह हम आजकल लोगों को देखते हैं कि वो एक बड़ी गैदरिंग करते हैं, पार्टीज़ करते हैं, हू हा कल्चर होता है। Maulana Wahiduddin Khan साहब कहा करते थे कि साल का आखिरी दिन या नए साल का पहला दिन हमें इस तरह लेना चाहिए कि हमें ये सोचना चाहिए कि जो पिछला साल गया उसके उसमें प्लानिंग में हमारी कहाँ कमी रह गई, हमने क्या पाया और हमने क्या खोया। वो ये कहा करते थे कि हमें साल का आगाज़ इंट्रोस्पेक्शन से शुरू करना चाहिए और इंट्रोस्पेक्शन से ही wisdom का wisdom में इजाफ़ा होता है और इंसान अपने अफेयर्स को बेहतर तरीके से मैनेज कर सकता है। आ, तो आज जनवरी फर्स्ट को नए साल में हम CPS की तरफ से आप सब के लिए ये दुआ करते हैं कि आने वाला साल मारिफत से आप सब के लिए भरा हो। अल्लाह ताला की जो ब्लेसिंग्स हैं वो आप सब पर और आपकी फैमिली पर बारिश की तरह बरसे। हम सब का इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो और आखिरत के एतबार से हम इस ज़िंदगी में कामयाब रहें। तो आज हम जनवरी फर्स्ट को Maulana Wahiduddin Khan साहब की बातों की ही चर्चा करेंगे Prof. Farida Khanam के साथ। तो आइए उन्हीं से बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम, सब ठीक है, आप ठीक हैं?
जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपा सबसे पहला सवाल, क्योंकि मौलाना की ज़िंदगी को लेकर आज का प्रोग्राम है, यही है कि आप वहाँ से शुरू कीजिए कि मौलाना का जो बर्थ था और उसके बाद जो एजुकेशन शुरू होने से पहले का जो पीरियड था, उस उस पीरियड के बारे में आप हम सबको बताएं।
मौलाना जिस दिन पैदा होने वाले थे तो उस रात को हमारी दादी ने ख्वाब देखा कि एक बच्चा हुआ है और एक हाथी आया है, बड़ा सा हाथी, वो अपनी पीठ पर उसको बैठा के लेकर चला गया। अब उसी ख्वाब में दादी बोल रही हैं कि इतना अच्छा बच्चा था और दादी हाथी लेकर चला गया। तो ये बोलते बोलते उनकी आंख खुल गई। तो ये बहुत मौलाना इस पर सोचते रहे ख्वाब का मतलब क्या है।
तो इसका मतलब ये समझ में आता है, उन्होंने लिखा है अपनी तहरीरों में, सवान उम्री मौलाना ने लिखी नहीं पूरी। वो कहते हैं कि इतना ज़्यादा बातें हैं कि कुछ समझ में नहीं आता कैसे सारी बातें लिखी जाएं। तो मिसाल दे दिया है कि जैसे बहुत सारी चिड़ियाँ और और सबको पकड़ना आदमी चाहे तो कब पकड़ नहीं पाएगा। तो ऐसे ही वो, इसलिए उन्होंने जस्ता जस्ता बातें लिखी हैं, लेकिन मुकम्मल सवान उम्री नहीं लिखी। तो उससे ये मालूम होता है कि उन्होंने ये उसको समझा कि जो ख्वाब था, इसका मतलब ये था कि ख़ानदान के खोल से बाहर निकलना और फितरत की दुनिया में जाकर वहाँ से ट्रेनिंग हासिल करना, क्योंकि ज़माना जो था, जो, जो तमद्दुन था, उसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी थी। लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ तहरीकें चला रहे थे। तो वो नेचर में परवरिश का एक वो है सिंबॉलिक सेंस में कि नेचर में परवरिश होगी, जिसको हम कह सकते हैं चाइल्ड ऑफ नेचर। तो ये बहुत अजीब बात है क्योंकि हमारे आबा व अजदाद स्वात से निकल कर आए और बढ़हरिया में जाकर क़याम किया। और इससे पहले तो वो जौनपुर के पास एक किरतपुर शायद जगह है, तो जौनपुर के पास वो ठहरे। तो काफ़ी लोग जो है दिनों तक वहाँ रहे, लेकिन बीच में एक सास बहू में कुछ आ, मसला पैदा हो गया, तो जो बहू थी वो बढ़हरिया की थी, तो वो वहाँ चली गई। फिर उनके बाद उनके हस्बैंड भी वहीं चले गए और वहाँ उन्होंने आज़मगढ़ का जो कोर्ट था उसमें मुलाजमत की और फिर उन्होंने काफ़ी गांव वाँव ख़रीद लिए, वहाँ पर वहीं रहने लगे। तो ये बहुत अजीब बात है, मौलाना बहुत सोचते रहते थे कि लाहौर वहाँ अफ़गानिस्तान से निकल कर इतने बीच में बड़े बड़े शहर आए, लाहौर आया, दिल्ली आया, लखनऊ आया, तो ये बढ़हरिया में क्यों हम लोग आए? एक रिमोट विलेज था, वहाँ पर ना कोई सड़क थी, ना कोई भी फैसिलिटीज़ थी, सिर्फ नेचर था वहाँ पर, एक दरिया थी, बाग थे, खेत थे, मतलब जो होना चाहिए साधन सारे तरक्की करने के, वो सारे वहाँ पर कुछ भी नहीं था। ये तो बहुत बाद में उनको समझ में आया कि जिस तरीके से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से एक रेस बनाई गई थी, वहाँ पर एक नस्ल फितरत के माहौल में, क्योंकि तमद्दुन में सारी ख़राबियाँ होती हैं, तो फितरत के माहौल में एक नस्ल बनाई गई और उसके अंदर वो सारी खूबियाँ थीं। इसी वजह से उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे तौर पर साथ दिया और पहली बार एक तौहीद पर, पर मबनी एक इनकलाब वहाँ आया। तो यहाँ भी यहाँ भी तकरीबन उसी तरह का मामला था। तो बढ़रिया जो था वो बिल्कुल मुहज़्ज़ब दुनिया से कटा हुआ था, यहाँ तक कि वहाँ कोई अखबार तक नहीं आता था। उन्नीस सौ सैंतालीस के जो इतने क़यामत खेज़ वाक़यात हो रहे थे उसका कुछ मालूम नहीं था। बाद में लिखते हैं मौलाना कि मैंने बाद में मुझे सब बातें समझ में आई जब उन्होंने बहुत सारी किताबें वगैरह जब पढ़ी, शहर में आए, तब उनको पता चला। तो एक तो ये था कि फितरत थी वहाँ और कुछ था ही नहीं वहाँ पर। दूसरे यतीमी कि मौलाना शायद तकरीबन पाँच साल के थे जब दादा का इंतकाल हो गया। तो दादा जो हैं वो बहुत मानते थे और उसकी वजह से बहुत शौक़ हो गए थे। तो उसमें एक तहरीर में देखा मैंने, तो दादा जब वज़ू करते और अपने हाथ से ऐसे खिलाल करते दाढ़ी का, तो कहते कि आप तो खिलाल कर रहे हैं, हम क्या करें? हाँ, तो दादा कहते चलो बढ़ई के यहाँ हम तुमको दाढ़ी लग, लगवा देते हैं। तो इस तरीके से शोखी करते थे और ख़ूब बातें करते थे। लेकिन दादा के इंतकाल के बाद एकदम खामोश हो गए। <clears throat> दादी कहती हैं कि वो बोलते ही नहीं थे कुछ, चुप बैठे रहते थे, सोचते रहते थे। तो बाहर चले जाते थे खेतों में, बागों में, नदी के पास पुल पे बैठे रहते थे। तो एक बार मैंने पूछा था कि वह क्या करते थे वहाँ बैठ के, तो कह रहे थे कि मैं कुछ तलाश कर रहा था। तो वो वेग सेंस में वो अपने फादर को तलाश कर रहे होंगे। अब बच्चा को इतना समझ में नहीं आता कि फादर कहाँ अचानक चले गए, लेकिन वही जो तलाश का जो था जज्बा, वही बाद में वो खुदा की तलाश में कन्वर्ट हो गया। तो घर में किसी चीज़ से कोई दिलचस्पी नहीं थी, ना कोई ईद में भी कपड़ा बदलने को कहा जाता, नया कपड़ा तो कहते हैं बदल जाएगा ना, ना किसी भी तरह का कुछ, बस खामोश बैठे रहते थे, सोचते रहते थे। और <coughs> नेगेटिविटी तो बिल्कुल शुरू से ही नहीं थी। एक बार एक बच्चे ने कोई गाली दी तो उसका जवाब गाली से नहीं दिया, बस तुम खुद कह के घर के अंदर आ गए। और दूसरी जो एक और तरबियत हुई वो थी, क्योंकि दादा के इंतकाल के बाद बहुत सख्त हालात थे, तो दादी जो हैं उन्होंने बकरी पाली, भैंस पाली, मुर्गी पाली, इस तरीके से वो अपना काम चलाती थी। तो बकरियां चराने के लिए एक लड़का था, लेकिन उसके साथ वो निकल जाते थे, तो दूर दूर खेतों में चले जाते थे। तो बकरियां चराना वो उस वक्त तो ऐसे ही शौक़ में चले जाते थे, लेकिन बाद में पता चला कि तकरीबन तमाम पैगंबरों ने बकरियां चराई। तो समझ में नहीं आता था क्या इसका रेलेवेंस क्या है। तो बाद में जब क्योंकि सोचते बहुत ज़्यादा थे, तो बकरियां चराने का मतलब फितरत के माहौल में जाना, फितरत से, फितरत के जो इटर्नल लॉज होते हैं, इटर्नल वैल्यूज़ होती हैं, वो सब इम्बाइब करना। अब फितरत में एक Peace पर मौलाना बहुत ज़्यादा ज़ोर देते थे। तो अब समझ में आता है कि जो कुछ उन्होंने वहाँ सीखा था, जो फॉर्मेटिव पीरियड में वहाँ सीखा था, उसको बहुत ज़्यादा उनकी राइटिंग में रिफ्लेक्ट होता है। तो फितरत में Peace होता है, फितरत में नफ़ा बख्शी होती है, फितरत में किसी किस्म की नेगेटिविटी नहीं होती, फितरत में सिर्फ देना है। अगर कोई बच्चा जो आम के पेड़ वहाँ बहुत होते थे, अब कोई बच्चा आम, कोई पत्थर मारता है तो वो आम देता है, तो पत्थर भी मारे तो आम देता है। तो वहाँ पर टिट फॉर टैट का कोई जवाब नहीं, कोई नहीं मसला था। तो हवाएं चल रही हैं, सू, सूरज निकल रहा है टाइम से, टाइम के बहुत पाबंद थे। वहाँ सुबह शाम जाते थे और देखते थे सूरज का टाइम एक ही टाइम में रोज़ निकलता है, रोज़ गुरूब होता है। तो ये सारी चीज़ें बैठ के वहाँ देखते रहते थे, घूमते रहते थे पौधों में, फूलों, फूल की कलियाँ तोड़ तोड़ कर लाते, बिस्तर पर रख लेते, तो फूल जो है जब बड़े हो जाते तो ये सब दिमाग में आता कि कैसे कली जो है रात भर में फूल बन गई। तो बस बिल्कुल फितरत के माहौल में ही रहते थे। और देर देर तक वहाँ नदी, वो जो नदी थी उसके ऊपर एक पुल था, तो वहीं पर बैठे रहते थे। तो वो लिखते हैं कि इस तरीके से मैं खुदा की अबदी दुनिया से जुड़ गया। तो अबदी दुनिया के जो इटर्नल उसूल होते हैं ना, उन उसूलों को उन्होंने सोचा और उसको अप्लाई किया अपनी ज़िंदगी पर, और उस पर बार बार लिखा कि हमें नेचर से क्या सबक मिलता है। तो ये बहुत ज़्यादा उन्होंने पीसफुल जो अप्रोच होता है वो उन्होंने नेचर से सीखा।
तो इस तरीके से यतीमी से उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, वो बहुत ज़्यादा संजीदा हो गए, बहुत ज़्यादा उन्होंने सीरियस थिंकिंग करनी शुरू कर दी। जब आदमी खामोश रहता है तो वो सोच रहा होता है, तो इस तरीके से उन्होंने हर काम बगैर सोचे समझे कोई काम नहीं करते थे। तो इमोशनल जो अप्रोच होता था उससे बहुत दूर थे वो।
जज़ाकल्लाह आपा, बहुत ही अमेजिंग चाइल्डहुड पीरियड आपने बताया मौलाना साहब का। तो आपा फॉर्मेटिव पीरियड की हम बात कर रहे हैं, तो उस वक्त जो उनको एलिमेंट्री एजुकेशन मिली गांव के मदरसा में, उसके बारे में भी हम सबको थोड़ा सा बताइए।
अब इत्तेफाक ये मौलाना की खुशकिस्मती थी कि उस ज़माने में गांव-गांव में मदरसे थे, क्योंकि जब अट्ठारह सौ सत्तावन में जब मुसलमान ख़ासतौर पर उलमा ने जिहाद में हिस्सा लिया और नाकाम हो गए क्योंकि उनकी वो तैयारी नहीं थी जो अंग्रेज़ों की तैयारी थी, तो उन्होंने उन लोगों ने सोचा कि अब हम अपने बच्चों को किस तरीके से बिगड़ने से बचाएं, क्योंकि बहुत तेज़ी से जो कल्चरल डोमिनेशन, पॉलिटिकल डोमिनेशन के साथ कल्चरल डोमिनेशन भी अंग्रेज़ों का वो बहुत तेज़ी से फैल रहा था। तो उन्होंने सोचा कि अपने बच्चों को किस तरीके से बचाएं इस उसको उसको एथिस्टिक सिविलाइजेशन, एथिस्टिक कल्चर कहते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जो है साइंस के असर से बहुत ज़्यादा वर्ल्डली एटीट्यूड लोगों के अंदर पैदा होता था। तो इस तरीके से उन्होंने गांव-गांव, शहर-शहर मदरसे कायम किए। तो उस वजह से वहाँ पर हमारा जो एक छोटा सा गांव था, तो वहाँ भी एक मदरसा कायम हुआ और बहुत अच्छा मदरसा कायम हुआ। जो मदरसतुल इस्लाह के जो बानी थे मौलाना मोहम्मद शफ़ी साहब, उन्हीं के वो बेटे थे मौलाना फैज़ुर रहमान इस्लाही। तो वही टीचर थे उस मदरसे में, गांव का जो मदरसा था। तो मौलाना ने उस मदरसे में 1930 में दाखिला लिया और वहाँ पर तकरीबन आठ साल तक उन्होंने वहाँ पर पढ़ा। उस ज़माने में बहुत अच्छे टीचर्स होते थे, मुखलिस टीचर्स, और बहुत मेहनत से बच्चे पढ़ते थे। तो वहाँ पर उन्होंने Urdu, फ़ारसी, अरबी इब्तदाई दर्जे की वहाँ पर हासिल कर ली। तो तकरीबन आठ साल तक उस मदरसे में पढ़ते रहे।
जी।
उसके बाद वो वहाँ पर गए मदरसतुल इस्लाम में।
जी अ, पर आपा वो वक्त ये भी था, आपने भी इसका ज़िक्र भी किया कि ब्रिटिश पीरियड था और ब्रिटिश पीरियड में जैसे हम जानते हैं कि अ, बहुत सारे हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए, उसमें एक ये भी चीज़ शामिल है आपा कि मुस्लिम्स काफ़ी नेगेटिवली इन्फ्लुएंस थे, जबकि मौलाना ने अपने आप को उस नेगेटिविटी से बचा के रखा।
हम्म।
तो उसके बारे में भी बताएं कि मौलाना कैसे इन्फ्लुएंस नहीं हुए, हालांकि जो एनवायरनमेंट उनके आसपास था, जो लोग उनके आसपास थे, वो नेगेटिव थे। और अक्सर ये होता ही है कि आप जो चीज़ देखते हैं, जो चीज़ आपके अराउंड होती है, वो आपको इन्फ्लुएंस करती है। तो मौलाना ने अपने आप को कैसे बचाया उससे, इसके बारे में बताएं।
हाँ, ये बहुत ही बड़ा सवाल है कि कैसे मौलाना ने अपने आप को उस नेगेटिविटी से बचाया, क्योंकि चारों तरफ बस अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ माहौल था। जो एक्टिवली जिहाद नहीं कर पा रहा था वो वर्बल जिहाद ही कर रहा था। उस ज़माने में अखबारात निकलने लगे थे तो लोग अखबारात में मुसलसल अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मज़ामीन लिख रहे थे, तो वही लोग पढ़ते थे। लेकिन <clears throat> जो बहुत सा बहुत वजह तो ये थी कि वो इतना दूर उफ्तादा गांव था कि वहाँ पर कोई कम्युनिकेशन ही नहीं था, अखबार तक नहीं आता था। जबकि मेरी मदर के गांव में अखबार, मैगज़ीन वगैरह सब आते थे, लेकिन उस गांव में नहीं आता था क्योंकि वहाँ पर जो नदी थी उसमें उस वक्त पुल भी नहीं था। पुल भी जब मेरा ख़्याल मौलाना दस पंद्रह दस बारह साल के थे तब वो पुल बना। इस वजह से बिल्कुल कट ऑफ था रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से। तो वो ज़माना ऐसा था, इतना ज़्यादा अंग्रेज़ों से नफ़रत, अंग्रेज़ों के मुकाबला करना, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ तहरीकें चलाना इतना ज़्यादा था कि अंग्रेज़ों का नाम सुनना नहीं पसंद करते थे। तो एक थे मोहम्मद इदरीस कांधलवी, उनके बेटे थे हाफिज़ मोहम्मद इस्माइल। इतना ज़्यादा अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ये लोग थे, ख़ास तौर पर उलमा तबका जो है, तो उसमें जैसे उनका टमाटर अंग्रेज़ लाए थे, टोमेटो, तो वो टमाटर का लफ्ज़ सुनना नहीं पसंद करते थे। तो एक दिन किसी ने कह दिया कि इस खाने में टमाटर डला हुआ था कुछ, टमाटर कहने लगे नसरानियत यानी क्रिश्चियनिटी मेरे घर में भी घुस आई, इतना ज़्यादा गुस्सा हुए। तो कहते थे टमाटर को लाल बैगन कहो। तो ये हालत थी लोगों की। तो अब उस जगह में मौलाना मनफी सोच से पाक होना, ये तो बिल्कुल खुदाई बात लगती है कि खुदा ने ख़ास मदद किया, वरना तो ये मुमकिन ही नहीं था। क्योंकि हमारे घर में ख़ुद ही जो मौलाना इकबाल अहमद सुहैल थे, अब्बा के कज़िन थे, तो उन्होंने अलीगढ़ muslim यूनिवर्सिटी से एम एल एल बी किया था। घर का वही माहौल था, बहुत सारे लोग इंग्लिश स्कूलों में पढ़े हुए हुए थे। तो और वो ख़ुद भी वो शायर थे, अलीगढ़ muslim यूनिवर्सिटी से पढ़ कर आए, जो कि अंग्रेज़ों ने कायम की थी। उसके बाद उनके जो शेर, एक शेर मौलाना लिखते हैं कि अजीब, ये अंग्रेज़ों के बारे में, अजीब शय हैं आप भी, जहाँ भी साया पड़ गया, कहीं बहार लुट गई, कहीं चमन उड़, उजड़ गया। तो अंग्रेज़ों को, अंग्रेज़ों से यूनिवर्सिटी में पढ़ कर आए हैं, उसकी वजह से उनको इतनी इज़्ज़त मिली, इतना मुकाम मिला, एक बड़े वकील बने वो, और कह रहे हैं कि उनकी वजह से सब कुछ लुट जाता है। तो लोग मुसलमान जो हैं उस ज़माने के, आज भी बहुत कम नहीं है ये बात कि अपनी अपनी अकल इस्तेमाल नहीं करते। जो अखबारों में जो पढ़ लिया, लीडरों ने जो कह दिया, तकरीरों से जो उनको समझ में आया, बस वही वही उनको मानते हैं, अपनी अकल नहीं इस्तेमाल करते वो। तो किसी तरह सबक नहीं लेते। जबकि मौलाना की ज़िंदगी से हम देखते हैं कि हर हर चीज़ से वो सबक ले रहे हैं। तो अपनी सुनी सुनाई बात तो मानते ही नहीं थे। हम लोग कितना भी कोई बात कहते थे मानते नहीं थे, जब तक कि उसकी तहकीक नहीं कर लेते थे। और लोग जो हैं बस लीडरों की बात सुनते हैं, अखबारों में सुनते हैं। एक साहबा ने कहा कि अखबार में जो छप गया वो तो सही होता है, हम तो उसको मानते हैं। तो वो तहकीक करना जो है तो वो मुसलमान नहीं जानते। तो इस वजह से वो अपने जो ज़ाती तअस्सुबात होते हैं, जो प्रेजुडिसेस होती हैं, बस उसी को मानकर और उसी पर अपनी ओपिनियन बनाते हैं। जबकि अंग्रेज़ों के ज़माने में उन्नीस सौ एक में शायद ग़ालिबन रेलवे आई, हमारे गांव में भी गांव के पास ही स्टेशन था, तो जो उसकी सीटी बजती थी तो गांव तक आती थी उसकी आवाज़। टेलीग्राफ आया अंग्रेज़ों के ज़माने में, रेडियो आया, टेलीफोन आया बाद में, तो ये सारी चीज़ें बराबर आ रही थी। तो लेकिन ज़माने की तब्दीली से मुसलमान बिल्कुल बेखबर थे। वो बस उसी में जी रहे थे कि वो पहले ज़माने में सिर्फ सब कुछ जंग से होता था, तलवार से होता था। वही शेर, असल में शेर जो है ना वही सबसे बड़े मसले थे। लोग बैतबाजी करते थे, घरों में शेर शायरी होती थी और उसी से अपनी राय बनाते थे। तो एक शेर पहले से चला आ रहा था, आँख शमशीर ज़नद सिक्का बनामश खानंद, जो तलवार चलाता है उसी का सिक्का जो है वो पढ़ा जाता है, मतलब उसी का गलबा होता है। तो तमाम मुसलमान जंगजूई में, जिहाद में लगे हुए थे। बस वो सब सियासी हुक्मरानी को सबसे बड़ी चीज़ समझते थे। तो पूरी तरह कंडीशनिंग थी, कंडीशनिंग इतनी ज़्यादा थी कि जो हमारी जो ब्रांच जो जौनपुर में रह गई थी, वो तो एक फैमिली ज़ियाउद्दीन खां की गांव में आई थी बडहरिया, लेकिन बाकी लोग जो जौनपुर में थे तो वो उसमें से कोई अंग्रेज़ों की फ़ौज में आ, काम कर रहे थे, कोई वहाँ के लखनऊ के नवाब की फ़ौज में काम कर रहे थे। तो इस तरीके से वो लोग सब मुलाजिम थे जगह जगह। लेकिन जब जंग आज़ादी हुई, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ तहरीकें चली, तो उन्होंने सब मुलाज़मत वगैरह छोड़कर सब उसी में लग गए। तो अगर वो ब्रांच जो है बडहरिया नहीं आई होती तो मौलाना भी उसी में होते, वही जो है तहरीकें जो वायलेंट तहरीकें चल रही थी वो भी उसी में शामिल हो जाते। लेकिन वही अल्लाह ताला का बहुत ख़ास इंतज़ाम था कि बिल्कुल अलग रख कर और बिल्कुल नेचर के माहौल में मुस्बत अंदाज़ में मौलाना की परवरिश हुई। तो उसकी वजह से उनकी जो एकदम मुस्बत अंदाज़, उनका जो पर्सनालिटी, पॉजिटिव पर्सनालिटी बनी, उस पॉजिटिव पर्सनालिटी के साथ जब उन्होंने <clears throat> quran और हदीस का स्टडी किया, तब उनको बहुत तमाम किताबें अरबी में पढ़ी कि असल islam क्या है, क्योंकि जब मदरसे से निकले थे तो उनको कुछ समझ में नहीं आया था कि वहाँ तो बस इस्तेदाद पैदा हो गई थी किताबें पढ़ने की, अरबी पढ़ने की, समझने की, लेकिन ये समझ में नहीं आया था कि जो मसाइल हैं उनका हल क्या है islam के पास, उनको किस तरह हल किया जाए, कि जंग जंग से जिहाद से तो कोई मसला हल हो नहीं रहा था। तो ये फ़र्क हुआ जो उससे बिल्कुल जो अलग हुए ना उस माहौल से, तभी सारी बातें समझ में आई।
जी। जी जी। जी। और आपा मतलब ख़ुद भी हमने मौलाना की ज़िंदगी में देखा है कि बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करते थे कि एक कंप्लेनिंग नेचर वाला इंसान मत बनो। उन्होंने किताब में लिखा भी है कि एक जानने वाला मौलाना के पास आया और वो किसी दूसरे शख्स के बारे में कंप्लेन करने लगा। तो मौलाना, जैसा कि हम जानते हैं कि मौलाना ने करेक्ट किया उसको आ, कि आप क्यों कंप्लेन कर रहे हैं, तो उसने मौलाना से पूछा कि मौलाना साहब आप अपने आप को कैसे कंप्लेन फ्री रखते हैं, क्योंकि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम ये देखते ही हैं कि कुछ ऐसे एपिसोड्स या ऐसी बातें होती ही हैं सबके साथ कि इंसान कंप्लेन में आ जाता है। तो मौलाना ने बहुत ही सिंपल अंदाज में उससे कहा कि अरे भाई यही तो टेस्ट है और ये टेस्ट हर एक इंसान को देना है। A person who passes this test is the person who saves himself from complaining nature, negativity. तो मौलाना ने लिखा भी है, मौलाना ने कहा कि a heart full of complaints will never be a grateful heart.
और कंप्लेंट की ये एक क्वालिटी होती है कि अगर एक इंसान कंप्लेनिंग नेचर हो तो वो अनग्रेटफुल हो जाता है। तो मौलाना ने कहा कि it is like complaint is like a dirt, कि अगर एक बहुत बड़ा टब हो पानी का और उसमें अगर आप एक ड्रॉप डर्ट भी डाल दें तो पूरा पानी गंदा हो जाता है। तो कंप्लेंट की भी यही सिफात है कि अगर आप कंप्लेनिंग नेचर बनेंगे तो आप अनग्रेटफुल हो जाएंगे। And a person should be very very sensitive towards this aspect, क्योंकि अगर एक इंसान ग्रेटफुल uh, होगा तो वो ये वही इंसान होगा जो जन्नत को क्वालिफाई करेगा। तो बहुत बड़ी चीज़ है uh, ये कंप्लेनिंग, ये नेगेटिव एटीट्यूड जो आप आपने बताई उनकी ज़िंदगी से भी। आप ये एक ऐसा दौर भी था, मौलाना का जन्म जैसे हम जानते हैं जनवरी फर्स्ट 1925 को हुआ और उसके बाद वो एक एनवायरनमेंट रहा जब पॉलिटिकल अपहीवल रही, ब्रिटिश एम्पायर का डोमिनेशन, उनके कल्चर का डोमिनेशन था। ऑटोमन एम्पायर जैसा कि हम जानते हैं मार्च थर्ड 1924 को अबॉलिश हुआ, मुग़ल सल्तनत ख़त्म हो गई। तो जो muslim वर्ल्ड है वो एक रिएक्शनरी वर्ल्ड में जी रहा था। मौलाना ने अपनी साइकोलॉजी को उस नेगेटिव, उस रिएक्शनरी साइकोलॉजी से कैसे अपने आप को बचाया, इसके बारे में बताएं।
हर चीज़ के बारे में वो सोचते थे और रिज़ल्ट देखते थे। मतलब हमारा आउट इमोशनल आउटबर्स्ट से तो कोई रिज़ल्ट निकलने वाला है नहीं, तो हर चीज़ को कहते थे कि रिज़ल्ट ओरिएंटेड हमारा एक्शन होना चाहिए। तो सारे लोग, सारे ही लोग बस आउटबर्स्ट कर रहे थे, इमोशनल आउटबर्स्ट। तो इसमें एक मिसाल जब मौलाना मोहम्मद अली जौहर, जिन्होंने खिलाफत तहरीक बहुत धूमधाम से चलाई थी, तो वो गए थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में लंदन, तो वहाँ तकरीर करते हुए उन्होंने कहा था, either give me freedom or give me two yards place for my grave. तो <clears throat> ये था तख्त या तख्ता। तो ये नहीं उन्होंने कुछ भी सोचा कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। मौलाना की यही ख़ास बात है कि वो हर बात में सोचते थे, छोटी बात हो बड़ी बात हो, सोचते थे कि क्या इसका नतीजा क्या है दुनिया के लिहाज से, आखिरत के लिहाज से। तो इस वजह से उनका अप्रोच बिल्कुल ही अलग होता था। तो ऐसे ऐसे ज़माने में रहे कि दूसरी आलमी जंग का ज़माना था वो 1939 में, पाकिस्तान की तजवीज़ 1940 में, फिर जापान पर एटम बम डाला गया 1945। सारा मुल्क जो है वो जज्बातियत के तूफ़ान में गर्क था।
तो हर आदमी जो है चाहता था कि बस किस तरह जिहाद करें, किस तरह से अंग्रेज़ों को इस मुल्क से निकालें। तो किसी एक शेर शेर शायरी भी खूब चल रही थी उस ज़माने में, चढ़े जो दार पर वो कौम का सरदार होता है, तब फांसी के तख्ते पर जो चढ़ जाए वही कौम का सरदार होता है। तो अब फांसी के तख्ते पर चढ़ देने से सरदार कैसे बन जाएगा? तो ये सब कुछ सोचते थे कि हमारे अमल का नतीजा क्या है। तो इस वजह से वो उनका हर जो है जो कंक्लूजन जो है उनका डिफरेंट होता था। तो वो वही वजह थी कि वो बिल्कुल नेचर में उनकी परवरिश हुई थी। ये अब समझ में आता है कि नेचर पर बहुत लिखते थे, नेचर में परवरिश हुई थी और नेचर के जो उसूल थे उन्होंने उसको अपनी ज़िंदगी पे अप्लाई किया, अपनी राइटिंग पर अप्लाई किया और उससे उन्होंने बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया कि किस तरीके से हम जो है बिल्कुल ही जो नेचर में जो नेचर होती है वो उसके इटर्नल प्रिंसिपल्स होते हैं। जैसे ख़ास तौर पर प्रॉफिटेबिलिटी पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया कि इंसान को प्रॉफिटेबल होना चाहिए, क्योंकि अगर वो किसी को फ़ायदा ना पहुंचा सके तो कम से कम उसको कोई नुकसान ना पहुंचाए। और दूसरे ये कि as it is thinking, emotional thinking नहीं बल्कि एज it is thinking. तो उसको बाद में कहते हैं कि बाद में मुझे समझ में आया जब मैंने सब काफ़ी मुताला किया कि एज it is thinking जो है वही साइंटिफिक थिंकिंग है।
जी।
तो इसी तरह नेचर में हर चीज़ अपनी इंस्टिंक्ट पर होती है, तो वो बिल्कुल जो खुदा ने उसके अंदर इंस्टिंक्ट रख दी उसी के मुताबिक वो वो गवर्न करती होता है वो चीज़। तो ये ऐसे ही इंसान के अंदर भी होना चाहिए, इंसान को अपनी फितरत से गवर्न होना चाहिए। तो फितरत में हमेशा यही है कि हमको हमेशा पीसफुल कोर्स ऑफ एक्शन हमें इख्तियार करना चाहिए। तो हर चीज़ से मिसाल लेते थे। मिसाल के तौर पर एक बार कश्मीर गए, वहाँ पर चश्मे से पानी गुज़र रहा था। तो जब पानी गुज़रता है तो चश्मे में जगह जगह बोल्डर्स होते हैं, तो वो बोल्डर्स को तोड़ता नहीं बल्कि साइड से निकल जाता है।
जी।
तो कह तो उस पर कहते हैं कि टकराना नहीं है, जहाँ भी कोई ऑब्स्टिकल आ जाए तो उससे टकराव नहीं, बल्कि वो सोचो कि इसका क्या हल है, इसको किस तरीके से इस मसले को हल किया जाए। तो हर बात में think think there must be a better way, ये उन्होंने बिल्कुल उसको अपना लिया था। तो नेचर जैसे बिल्कुल इंतकाम और बदले की भावना से बिल्कुल पाक होता है नेचर, तो उसी तरीके से इंसान को भी अपने आप को बिल्कुल पाक करना है और इंतकाम का जज्बा जो है वो बिल्कुल अपने अंदर से ख़त्म कर देना है।
हर तरह से बिल्कुल तमाम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे कि तमाम इंसान जो हैं, तमाम औरत मर्द सब भाई भाई हैं, सब मर्द सब औरतें, जब सब सब भाई बहन के तरीके से उनसे ताल्लुकात रखना है, तो सब एक दूसरे के खैर ख्वाह बने, एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे के काम आएँ। तो ये सब कुछ उन्होंने नेचर से सीखा था। तो काऊ की एक मिसाल देते थे कि काऊ जो है घास चरती है और उसके बदले में दूध देती है। तो मदरसे में असल में क्या था कि रीडर्स, इस्माइल मेरठी की रीडर्स पढ़ाई जाती थी, तो उसमें इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती थी। एक बहुत लंबी थी गाय पर शेर नज़्म कि कल जो घास चरी थी बन में, दूध बनी वो गाय के थन में। तो इस तरीके से हर चीज़ पर सोचते थे और सोच कर अपनी ज़िंदगी का कोर्स मुतय्यन किया। तो उसमें लिखते हैं कि फ़ितरत ही जो है मेरी सबसे बड़ी टीचर थी, सबसे बड़ी मुअल्लिम थी और उसी से मैंने सब कुछ सीखा है। तो उस फ़ितरत उस वक्त और बाद में quran हदीस का बहुत ही गहरा मुताला, उससे उन्होंने अपनी राय बनाई थी, अपनी सोच बनाई थी, अपनी फ़िक्र बनाई थी, ना कि अखबारों से और लीडरों के बयानात से।
जी आपा, बिल्कुल आपने सही कहा, बल्कि जैसे आपने कहा बहुत ही साइंटिफिक माइंडसेट था मौलाना का, बहुत ही खुला हुआ जहन। और आपा यहाँ पे एक एग्ज़ाम्पल देना चाहूँगा और आप इस एग्ज़ाम्पल को आप रिलेट कर पाएंगी क्योंकि मौलाना के साथ आपके साथ एक घर में ही ये पेश आया था। मौलाना ने लिखा भी है उसके बारे में कि एक टाइम ये था कि उनके पास एक मीटर बैंड का रेडियो सेट था। तो एक मीटर बैंड का रेडियो सेट जो शुरुआती ज़माने में जो होता था, आप सब लोगों को ध्यान होगा कि वो बहुत कम फ्रीक्वेंसी पे आसपास का एरिया ही पकड़ता था, तो सिर्फ दिल्ली शहर की इंफॉर्मेशन पहुंचती थी। फिर मौलाना ने लिखा है कि फिर ऐसा वक्त आया कि चार मीटर बैंड वाला रेडियो आपा आपके घर में आया। तो मौलाना ने कहा कि उससे ये फ़ायदा हुआ कि वो दूसरे मुल्कों की ट्रांसमिशन को भी पकड़ने लगा, मतलब बीबीसी और जो बड़े चैनल्स हैं वो आने लगे। अब उससे ये हुआ कि बहुत ज़्यादा नॉलेज और इन्फॉर्मेशन वो चीज़ें मिलने लगी। तो मौलाना ने लिखा कि आ, ऐसा लग रहा था कि हम एक दौलत से महरूम थे, लेकिन वो रेडियो के चार मीटर बैंड रेडियो के आने से आ, इतना ज़्यादा इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हुआ, इतना पता चला कि दुनिया के लेवल पे क्या चीज़ें हो रही हैं। तो मौलाना ने कहा कि खुदा और इंसान का भी यही मामला है कि खुदा की इनफाइनाइट ब्लेसिंग्स इंसान तक पहुंच रही हैं।
अब ये इंसान पर डिपेंड करता है कि उसका रेडियो सेट छोटा है या बड़ा है। जैसे मौलाना के घर में चार मीटर बैंड वाला बड़ा रेडियो सेट आया, तो अगर आपका रेडियो सेट छोटा है तो आप बहुत कम लिमिटेड लेवल पे आप खुदा की ब्लेसिंग्स को हासिल कर पाएंगे। लेकिन अगर आपका रेडियो सेट बड़ा है तो आपका ये हाल होगा कि आप अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स के समुंदर में आप नहा उठेंगे। तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप ये देखें कि आपका ज़हन कैसा है। अगर आपका ज़हन खुला ज़हन है तो आप खुदा की ब्लेसिंग्स को ज़्यादा से ज़्यादा पा सकेंगे। लेकिन अगर आप फ़िरका बंदी, वर्ल्डली प्लेजर्स, नेगेटिव साइकोलॉजी में रहेंगे तो आप अपने रेडियो सेट को बड़ा नहीं कर पाएंगे और आप खुदा की ब्लेसिंग्स को नहीं पा सकेंगे। तो इस तरह का ज़हन था आपा मौलाना का। बहुत ही ज़बरदस्त ये थ्रिलिंग बात मौलाना ने लिखी है। और आपा यहाँ पे मैं थोड़ा वक्त और लेना चाहूँगा क्योंकि ये रिएक्शनरी वाली बात जो आपने समझाई ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपा यही इंसान का जो एक रवैया है वो एक इम्प्रेशन भी देता है। जैसे मैं आपा क्लास से पहले मयंक से बात कर रहा था तो मैंने बताया कि एक हाल ही में एक मेल आई, कई मेलें आती हैं लोगों की जो मौलाना से इन्फ्लुएंस्ड हैं, तो उन्होंने बहुत ही प्यारी मेल भेजी। उन्होंने लिखा कि Maulana is so wise, Maulana is so patient, Maulana was so lovable. उनके वीडियो से हमें इतना फ़ायदा मिलता है जो आप लोग अपलोड करते हैं CPS यूट्यूब चैनल पे। तो मैं ये सोचता हूँ कि रसूलुल्लाह कितने वंडरफुल होंगे। तो आपा उन्होंने मौलाना से ऐसे लिंक किया। अब अगर हम ये सोचें कि हमारा जो कंडक्ट है, हमारा जो बिहेवियर है, उससे islam के बारे में, प्रॉफिट के बारे में लोग इम्प्रेशन बनाते हैं। अगर हमारा रवैया बहुत अच्छा होगा तो लोग islam के बारे में भी एक पॉजिटिव ओपिनियन बनाएंगे। इसको मैं ऐसे लिंक करूँगा आप एक बारी डॉक्टर सादिया, मेरे को अचानक ये बात याद आ गई, डॉक्टर सादिया खान लंदन गई थी तो वहाँ पे कुछ शायद बुक फेयर था, उनको एक किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी, शायद टेप या कुछ पिन अप करने के लिए, अब उन्हें मिल नहीं रहा था और वो बहुत ज़रूरी था। तो उन्होंने आके बताया, तो फिर वो ढूंढने निकली स्टॉल में, तो वहाँ पे एक ब्रिटिशर मिला। तो ब्रिटिशर ने आउट ऑफ वे जाके उनकी मदद करी, उनको वो चीज़ प्रोवाइड करी। तो डॉक्टर सादिया ने कहा कि how can I thank you, तो उन्होंने बहुत ज़बरदस्त जवाब दिया। उन्होंने डॉक्टर सादिया को कहा कि जब आप इंडिया लौटे तो speak good about our country. अब आप सोचिए कि उनका इम्प्रेशन पूरा चेंज हो गया कि कैसी कंट्री है, कैसे अच्छे लोग हैं। उसी तरीके से एक एक बिलीवर को, एक मोमिन को वैसा ही बिहेव करना, उसको रिएक्शन, वो रिएक्शन अफोर्ड नहीं कर सकता आपा, क्योंकि मैं खुद अगर अपनी ज़िंदगी में देखता हूँ तो I was negative about Islam, I was negative about Prophet, but because of Maulana's teachings, Maulana sabr, patience and wise handling created a different impression in my mind, and I went on to do PhD in Islam.
तो ये रिएक्शनरी अप्रोच जो है ये हमें, मैं ये ये कहूँगा कि ये हमें अनसक्सेसफुल बनाती है, दोज़ख की तरफ लेके जाती है, और एक पॉजिटिव अप्रोच जो मौलाना साहब ने हमें सिखाई वो हमें जन्नत की तरफ लेके जाती है। अ, तो आप मैं कुछ कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा अगला सवाल लेने से पहले। ये कमेंट भेजा है मिस फरीदा कामरान ने इस्लामाबाद पाकिस्तान से। उन्होंने लिखा है, मौलाना साहब was not only a great scholar but was a great light and wisdom in darkness. May Allah give him highest place in Jannatul Firdaus, आमीन। डॉक्टर असलम खान साहब ने सहारनपुर से लिखा है, doctor Farida you are right, Maulana Wahiduddin Khan always adopted the realistic approach because it is the reality of life. Actually it is a spiritual life. Saiduddin साहब ने लिखा है, इन्होंने लोकेशन नहीं लिखी है, the famous Islamic thinker Maulana Wahiduddin Khan, may Allah have mercy on his soul and raise his position in paradise, आमीन। मोहम्मद इरफान रशीदी साहब ने नागपुर से लिखा है, मौलाना साहब was a great example of simple living and high thinking. आपा आपने अभी मौलाना का बहुत अच्छे से मदरसा वाला पीरियड, उनका इब्तदाई पीरियड बताया। उसमें आपने ये भी मेंशन किया था कि मदर मदरसतुल इस्लाह में उनका फिर दाखिला हुआ, लेकिन वो पीरियड के बारे में थोड़ा सा एलैबोरेट करके हम सबको बताइए, वो कैसा पीरियड था, किस तरह से सोचा करते थे, इसके बारे में हमें बताइए।
तो जब गांव के मदरसे से फ़ारिग हुए तो फिर मदरसतुल इस्लाह एक बड़ा मदरसा था और वो दूसरे गांव में था, सराय मीर। तो हमारे एक मौलाना के एक अंकल थे सूफ़ी अब्दुल मजीद, तो उनका ये था, और उस ज़माने में ये सोच थी कि ख़ानदान में एक मौलवी होना चाहिए।
जी।
तो इस सोच के तहत उन्होंने मौलाना को वहाँ पर मदरसे में दाखिल करवाया। अब वो बहुत इत्तेफाक की बात है कि वो बहुत ही अच्छा मदरसा था और उस मदरसे में पूरा quran पढ़ाया जाता था, किसी मदरसे में पूरा quran नहीं पढ़ाया जाता। तो और उस ज़माने में बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स थे, तो मौलाना अमीन हसन इस्लाही जिन्होंने तदब्बुर quran लिखी है, तो वो गोल्डन पीरियड था उस ज़माने में। वो मदरसे का माहौल जो था इल्मी माहौल था, इल्मी डिस्कशंस होते थे, अच्छा कुतुब खाना था, मैगज़ीन सब तरह तरह के आते थे, तो अरबी मैगज़ीन आते थे, तो मौलाना ज़्यादातर अरबी मैगज़ीन पढ़ा करते थे, तो अरबी की बहुत अच्छी इस्तेदाद हो गई थी उसकी वजह से। तो लिखने का शुरू से ही था, क्योंकि अब दादी बताती हैं कि जब छोटे थे गांव में कुछ नहीं रहता था तो कोयले से ही दीवार पर लिखने लगते थे, तो उनको लिखने का शुरू से था। तो जब वो मदरसे में गए तो वहाँ पर एक मैगज़ीन निकलता था जो हाथ से कलमी मैगज़ीन बोलते थे, हाथ से लिखा जाता था वो, हाथ से लिख कर कापियाँ बनाई जाती थी, तो उसमें लिखने लगे। तो जब उनके उस्ताद ने उसको आर्टिकल को पढ़ा तो उनको बुलाया और कहा कि तुम्हारे अंदर लिखने की अच्छी सलाहियत है, तुम इसको और तरक्की करोगे तुम और मेरे को आर्टिकल अपने दिखा दिया करो। तो इस तरीके से वहाँ पर ये डिस्कवर हुआ कि वो लिख सकते हैं। तो वो एक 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 बार एक पोएम पोएम लिखी थी, पोएम भी लिखते थे क्योंकि इकबाल अहमद सुहैल जो हैं वो बहुत अच्छे शायर थे, तो उनकी असर से मौलाना भी शायरी करते थे। तो एक पोएम लिखी थी, माँ देखो जब मैं चलता हूँ चाँद भी चलने लगता है, वो कितना ज़्यादा प्यार करता है मुझको। तो और उनकी पोएम्स थी, लेकिन बाद में जब ज़्यादा ज़्यादा तालीम हासिल की और उनको जब islam की रीडिस्कवरी हुई तो फिर उन्होंने सारी अपनी पोएम्स को जला दिया। उन्होंने समझा कि इसके ज़रिए से हमें मार्फत तक पहुंच नहीं पहुंच सकते हैं। तो फिर उस वक्त फिर उसके बाद उन्होंने शेर शायरी बंद कर दी। तो वहाँ पर एक ख़ास वहाँ पर जो मदरसतुल इस्लाम में एक ख़ास वाक़या हुआ जो उनकी ज़िंदगी पर बहुत असर डाला। तो मौलाना अमीन हसन इस्लाही जो कि बाद में पाकिस्तान चले गए थे, तो वो वहाँ quran वही पढ़ाते थे। तो quran में जो आयत है वअलल इबिल कैफ़ खुलिक़त, हम देखो देखो ऊँट को हमने कैसे उसको पैदा किया। तो वो जब आयत आई तो उन्होंने तलबा से पूछा कि ऊँट के सुम यानी हूफ फटे होते हैं या जुड़े होते हैं। तो किसी को भी समझ में नहीं आया, कोई कह रहा है कि फटे होते हैं, कोई कह रहा है कि जुड़े होते हैं, कोई। तो वो उस वक्त उन्होंने एक पूरा लेक्चर दिया और उन्होंने कहा कि तकरीबन बीस तलबा थे और सब गेस गेस कर रहे थे। तो उन्होंने लेक्चर दिया कि देखो अगर तुम जानते अपने ला अदरी को, यानी मैं नहीं जानता, तो तुम अपने ना जानने को जानना बना लेते। कहते हैं ला अदरी निस्फुल इल्म, ना जानना आधा इल्म है। क्योंकि अगर आदमी ना जाने, ये जान ले कि मैं ये बात नहीं जानता, तो किसी से भी मालूम करेगा, किताबें पढ़ेगा, अपने अपने ना जानने को जानना बना लेगा। तो बहुत सारी बातें हमें बताई जाती हैं, हमारे बड़े बताते हैं, लेकिन हम लोग उतना गहराई से पकड़ते नहीं। लेकिन मौलाना ऐसा उसको पकड़ते थे कि पूरी ज़िंदगी में उसको अप्लाई करते थे। तो कहते हैं कि ये मेरा उमूमी मिजाज बन गया कि हर बात को जानूं, हर बात की तहकीक करूं, एक एक बात, मामूली मामूली बात भी सारी पूछते थे। एक बार एक विंग कमांडर यूसुफ खान आए तो उनसे वो जहाज़ के बारे में सारी मालूमात करने लगे। उनको बहुत तअज्जुब हुआ कि एक मौलवी जहाज़ के बारे में सारी मालूमात कर रहा है। तो उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया में एक आर्टिकल भी लिखा इस रेफरेंस के साथ। तो इस तरीके से वो एक एक बात को जानने की उनके अंदर बहुत बेइंतहा अर्ज पैदा हो गई। तो बाद में कहते हैं कि यही चीज़ जो मेरे अंदर इब्तदाई तौर पर थी और नेचुरली थी, वो वही है जो स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी कही जाती है और उसी के ज़रिए से साइंस की तमाम तरक्कियाँ हुई हैं। <clears throat> मिसाल के तौर पर सेब को गिरते हुए सबने देखा है, लेकिन जब न्यूटन ने देखा तो वो सोचने लग गया कि सेब ऊपर क्यों नहीं चला गया, नीचे क्यों गिरा। तो यही है, जब तक हम हमारे अंदर ये स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी पैदा नहीं होगी तब तक हमारी मालूमात कभी भी मुकम्मल नहीं हो सकती। तो <clears throat> ये थी कि हर चीज़ के बारे में जानना, यही इसी ने उनको बिल्कुल डिफरेंट बना दिया। तो जो जज्बात होते हैं कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ किताबें छप रही हैं, लोग अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं, उससे वो कभी मुतासिर नहीं होते थे, बल्कि ख़ालिस इल्मी वाक़यात के तहत सोचते थे। हर बात जो है सोच कर उस पर तहक़ीक़ कर के तभी मानते थे। इसी वजह से आप देखते हैं कि इतना ज़्यादा लोगों ने ख़िलाफ़ लिखा मौलाना के, लेकिन कभी भी कोई कोई उनको रियल बात लिखने के लिए नहीं मिली। शोशे पर लिखते रहे कि उनके घर में तो ये पूरा सेंट्रल एयर कंडीशन घर है, उनके घर में तो अल्सेशियन पले हुए हैं, उनके घर में तो वो तो बहुत बूढ़े हो गए, अब किसी से मिलते नहीं हैं, जबकि आखिरी वक्त तक मौलाना ने मुलाकात की है।
जी। हम्म।
तो शोशों पर तनकीदें करते थे, क्योंकि वो इतना ज़्यादा तहक़ीक़ करके लिखते थे कि उनको कोई बात नहीं मिलती थी। तो वो कहते हैं कि जो लादरी निस्फ़ुल इल्म का जो सबक मुझे मदरसे में मिला वो मेरी पूरी ज़िंदगी पर छा गया। तो वो कहते हैं कि मैं हर दिन लादरी को दरियाफ़्त करता हूँ कि मुझे क्या नहीं जानता, फिर उसको जानने की कोशिश करता हूँ। तो यही एक तहक़ीक़ी मिज़ाज था जो उन्होंने उस पर अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई किया, अपने islam पर अप्लाई किया और islam को रीडिस्कवरी बनाया। कहते थे कि islam को हमें रीडिस्कवरी बनाना है, नॉन मुस्लिम्स को islam डिस्कवर करना है और मुस्लिम्स को islam को अपनी रीडिस्कवरी बनाना है।
जी माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह आपा। आपा अगला सवाल लेने से पहले कुछ कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा।
ये दो कमेंट्स भेजे हैं शाद हुसैन साहब ने श्रीनगर से और साजिद अनवर साहब ने दुबई से। दोनों ने लिखा है कि very insightful session and may Allah make us follow the example of Maulana Sahab, may God bless Maulana Sahab who taught us wisdom. Abu Mashood साहब ने लिखा है, इन्होंने लोकेशन नहीं लिखी है, इन्होंने लिखा है मौलाना इस आखिरी दौर में खुदा की एक निशानी थे। कुरुतुलेन का, मिस कुरुतुलेन का श्रीनगर से अभी अभी कमेंट आया है, काफ़ी लंबा कमेंट है अ, जिसको मैं क्विकली पढ़ देता हूँ। Maulana Wahiduddin Khan was a symbol of simple living and high thinking. He was also a great lover and observer of nature. In his writings, conversations and lectures, he would always focus on observing and exploring nature to understand this vast universe and the greatness of its creator. Let me also accept that I was highly impressed by his subtle humor when having an informal chat after Sunday's lectures. He has left a treasure of knowledge, wisdom, and reason in his writings and lecture that has transformed generations and will continue to revolutionize and educate in future. It was he was a great scientific Islamic thinker, and I'm highly thankful to Almighty for being in constant touch with him and get my concept of religion uh, completely revolutionized. Uh, one can go on talking about him for hours together. Thank you for remembering Maulana Saab. May his soul rest in eternal peace. Uh, आपा अगला सवाल uh, uh, मैं ये quran की आयत से के हवाले से भी पूछना चाहूँगा जो अल क़यामा में सेवेंटी फिफ्थ वर्स है that a God oriented person is one who takes lessons, who learns lessons. और आपा जैसा कि हम जानते हैं कि uh, मौलाना के घर के पास एक एक ट्री है जिसको वो स्पिरिचुअल ट्री कहा करते थे और अभी भी वो पेड़ मौजूद है। उस उससे वो उसे कहा करते थे कि सोर्स सोर्स ऑफ लर्निंग है। उन्होंने कई आर्टिकल्स में, लेक्चर्स में भी स्पिरिचुअल ट्री का जिक्र किया है। तो आप उस पेड़ के बारे में बताएं हम सबको, उस स्पिरिचुअल ट्री के बारे में।
हम्म, अक्सर वहाँ स्पिरिचुअल ट्री के पास बैठते थे। अब ट्री तो ट्री था, लेकिन उससे उन्होंने इतनी मार्फत हासिल की कि वो उसको स्पिरिचुअल ट्री कहने लगे। तो उस स्पिरिचुअल ट्री पर <clears throat> कबूतर ने अपना घोंसला बनाया, अंडा दिया, बच्चा दिया। तो हमारी एक मेड थी, उसने वो उसको भगा दिया, अंडा टूट गया और वो उसको भगा दिया कबूतर को। उनको इतनी तकलीफ़ हुई, इतनी तकलीफ़ हुई कि बहुत दिनों तक वहाँ पर बैठना ही छोड़ दिया।
तो ये इतना ज़्यादा उनको उस स्पिरिचुअल ट्री से दिलचस्पी थी। तो असल में ये वो ऐसा कई दरख्त ऐसे होते हैं कि ख़िज़ां में सारी पत्तियां झड़ जाती हैं, सिर्फ ठुंड रह जाता है, खाली ब्रांचेस। तो ऐसा वही हो, इसी तरह से वो भी था। फिर बारिश हुई बरसात में, वो दोबारा सारा उसमें हरी हरी पत्तियां, फूल सब आ गए। उस वो जो ट्री है उसमें दो पेड़ हैं, नीचे एक बेल भी लगी हुई है, तो दो तरह के फूल उसमें आते हैं, तो बहुत ज़्यादा उसमें फूल आते हैं। तो उससे उन्होंने बहुत सारे सबक निकाले कि इसी तरीके से इंसान जैसे मतलब पेड़ को जब पानी मिला तो सरसब्ज़ शादाब हो गया, तो इसी तरीके से इंसान है, तो इंसान की भी जो स्पिरिचुअल लाइफ है उसको भी इन्वर्टेड कामाज में पानी चाहिए। तो पानी जो है वो डिवाइन इंस्पिरेशन है, मारिफ़ा है। तो उसी जब उसको मारिफ़त हासिल करता है वो तदब्बुर से, तफ़क्कुर से, गौर फ़िक्र से, तो उसको खुदा से एक रब्त कायम होता है, स्पिरिचुअल कनेक्शन खुदा से कायम हो जाता है। तो उसी में वो तरह तरह की दुआएं निकलती हैं। तो खुदा को आदमी जब याद करता है तो उसको दुआएं तरह तरह की निकलती हैं। तो उसी में एक दुआ लिखते हैं कि मैं एक सूखा हुआ दरख्त हूँ, तू अपने फ़ैज़ान रहमत से मुझको एक शादाब दरख्त बना दे। तो ये दुआएं असल में होती हैं जो इंसान को खुदा से कनेक्ट कनेक्ट करती हैं, जिसको quran में कहा गया है कूनू रब्बानीन, रब वाले बनो।
जी।
तो ये मतलब एक रेफरेंस पॉइंट होता है कि इस तरीके से इंसान खुदा को याद करता है, फिर उसको दुआएं उसके निकलती हैं। दुआ लोग समझते हैं दुआएं जो हैं वो कुछ रटे हुए अल्फाज होते हैं, तो रटे हुए अल्फाज में वो स्पिरिट नहीं होती। तो इस वजह से हमें चाहिए कि हम अपनी ज़बान में भी दुआएं करें, क्योंकि वो वो सोलफुल दुआएं जो है ना वो अपनी ज़बान में ही निकलती हैं, और उस वो खुदा के यहाँ वो वही दुआ एक्सेप्ट होगी जो स्पिरिट से भरी हुई दुआ हो।
जी। अच्छा आपा क्योंकि स्पिरिचुअल ट्री की बात कर रहे हैं, अब अगला एग्जांपल डॉक्टर नगमा सिद्दीकी ने भेजा है, वो भी पेड़ के हवाले से ही है कि मौलाना की ज़िंदगी में एक ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या हुआ था कि वो चाहते थे कि एक आम का पेड़ उनके वहाँ पे आंगन में लग जाए। तो कुछ ऐसा हुआ कि वो पाँच साल का पेड़ जिसकी लाइफ पाँच साल थी, वो उन्होंने कहीं से मंगवाया और लगवाया, लेकिन वो शायद सूख गया। वो वो किस्सा क्या है आपा, वो उसके बारे में बताएं हम सबको।
असल में जो आम का बाग तो घर के बाहर था, वॉकिंग डिस्टेंस पर ही था, लेकिन अब उन्होंने सोचा कि एक आम का पेड़ हमारे घर के अंदर भी होना चाहिए।
जी।
तो अगर वो गुठली लगाते हैं आम का तो वो तो बहुत टाइम होता है, तकरीबन पाँच दस साल में वो बड़ा पेड़ बनता। तो उन्होंने सोचा कि एक खुदवा के बाग से ला के अंदर लगवा दे पेड़ और दो दिन में वो तैयार हो जाएगा। और बड़े शौक़ से दो तीन मज़दूर लगाए गए और उन्होंने खोदा एक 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 पेड़ जो कि पाँच साल उस पर हो चुके थे, बड़ा पेड़ हो गया था। तो वो खोद कर उन्होंने अपने आंगन में लगवाया और बड़े बेताबी से इंतज़ार करते रहे कि कल हरा भरा पेड़ घर में आंगन में दिखाई देगा।
जी।
तो लेकिन वो सूखने लग गया। पहले दिन थोड़ा कम सूखा हुआ था, दूसरे दिन वो बिल्कुल ही सूख गया। तो इससे उनको बहुत ही जो शौक लगा ना, उससे उन्होंने बहुत ज़बरदस्त लेसन लिया कि हकीकत पसंदी का लेसन, कि एक चीज़ जो नेचर में पाँच साल में तैयार होगी वो हम दो दिन में नहीं तैयार कर सकते। तो इसी तरीके से हकीकत पसंदी को उन्होंने बार बार अपनी राइटिंग्स में लिखा है कि मुसलमान जो है तहरीकें चलाते हैं, धुआंधार तहरीकें, वो समझते हैं कि दो दिन में धुआंधार तहरीकों से बहुत बार बार धुआंधार तहरीकें चलती रहती हैं, लेकिन वो हमेशा कहा कि हमेशा रिज़ल्ट ओरिएंटेड एक्शन होना चाहिए।
जी।
इमोशनल आउटबर्स्ट के तहत हमें कोई काम नहीं करना चाहिए। ज़िंदगी भर कभी भी इमोशनल आउटबर्स्ट के तहत कोई काम नहीं किया। एक बार एक बर्मी थे मौलाना के क्लास में, क्लासमेट, तो जब बर्मा में जो तहरीक चली, मुसलमानों ने जो तहरीक चलाई थी अपनी अलग स्टेट बनाने की, तो वो उन्होंने कहा चलिए आप भी बर्मा चलिए, हम हम लोग उसमें शामिल हो जाएंगे, जो तहरीक वहाँ चल रही है आज़ादी की। तो उनको बहुत मौलाना ने समझाया कि ये सब बिल्कुल गलत बात है, मगर उनकी समझ में नहीं आया, वो चले गए। फिर पता नहीं उनका क्या हुआ, वो तो तहरीक बिल्कुल सरासर नाकाम हो गई। तो मौलाना ने कभी भी इस तरह की तहरीकें में शामिल नहीं हुए, बल्कि हमेशा उनके ख़िलाफ़ लिखा, क्योंकि हकीकत पसंदी का जो लेसन उनको नेचर में मिला था, तो जो कुछ भी उनको नेचर में लेसन मिला उसको उन्होंने अप्लाई किया अपनी ज़िंदगी पर, अपनी राइटिंग्स पर। उसी की वजह से उनकी हर चीज़ में हकीकत पसंदी झलकती है। हर चीज़ में रिज़ल्ट देखते थे कि इस काम का रिज़ल्ट क्या है।
जी, माशाअल्लाह। आप ये सवाल दिल्ली से मौलाना फ़रहाद उमरी साहब ने भेजा है। उन्होंने लिखा है, मौलाना ने मारिफ़त पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। मेरा सवाल ये है कि मारिफ़त क्या है और वो इतनी ज़रूरी क्यों है? इसके बारे में आप बताएं।
मारिफ़त कहते हैं रियलाइजेशन ऑफ गॉड।
जी।
तो एक तो लेवल इबादत का वो है कि जो हम रस्मी इबादत करते हैं, हमने कुछ दुआएं याद कर ली उसको पढ़ देते हैं, और एक, एक है कि स्पिरिट के साथ इबादत। तो जब स्पिरिट के साथ इबादत होती है उस वक्त हमें खुदा से कनेक्शन कायम होता है, तो उसी को मारिफ़त कहते हैं। तो मारिफ़त हासिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि तो मौलाना कहते थे कि जिन लोगों को मारिफ़त हासिल नहीं होगी उनको खुदा के पड़ोस में, जन्नत जो कि खुदा का पड़ोस है, वहाँ जगह नहीं मिल सकती। यही क्राइटेरियन है कि हम खुदा की मारिफ़त हासिल करें, और खुदा की मारिफ़त तभी हासिल होगी जब हम आ, बहुत ही ज़्यादा दिल के साथ खुदा की याद करें, खुदा की जो स्पिरिट के साथ खुदा की इबादत करें, और पूरे खुलूस के साथ, खुशू खुज़ू के साथ, तब हमें खुदा की मारिफ़त हासिल होगी। और खुदा की मारिफ़त हासिल करने के लिए डिस्ट्रैक्शन से बचने को बहुत ज़्यादा मौलाना कहते थे कि हमें डिस्ट्रैक्शन से बचना है, क्योंकि जब तक हम कंसंट्रेट नहीं करेंगे किसी एक पॉइंट पर तब तक हमें कुछ हासिल नहीं होगा। तो हमें खुदा की बातों पर कंसंट्रेट करना है, खुदा को याद करना है, अपने हर काम खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक करना है, तब हमें खुदा की मदद मिलेगी और और खुदा के फ़रिश्तों की मदद मिलेगी, तभी हमारे अंदर जो है वो स्पिरिचुअलिटी पैदा होगी और हम हम खुदा की मार्फत हमें हासिल होगी, और तभी हम खुदा के डिज़र्विंग कैंडिडेट बनेंगे जन्नत में जाने के लिए। मार किताब मार्फत मौलाना ने पूरी किताब इस पर लिखी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट किताब है, उसको आप लोग पढ़िए।
जी, और आपा एक ये चीज़ भी है कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में लेसन्स निकालना छोटी छोटी चीज़ों से, ये नहीं कि एक बहुत बड़ा कोई इंसिडेंट हो तो उसी से आप लेसन निकाल सकते हैं। मारिफ़त तभी डेवलप होती है जब हम उसको लिंक कर सकें डेली एग्जांपल से। जैसे मौलाना ने डिस्कवरिंग गॉड में एक बड़ा अच्छा एग्जांपल दिया आपा कि एक ऑस्ट्रेलियन मैगज़ीन, एजुकेशन मैगज़ीन में एक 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 आर्टिकल था जो इंडियन यूथ्स को एड्रेस कर रहा था, और क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़, वो स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करती हैं, तो उसमें उन्होंने दिखाया ऑस्ट्रेलियन मैगज़ीन में एक बड़ा सा वर्ल्ड मैप, और उसमें उन्होंने दिखाया कि वाइट में इंडिया को दिखाया वाइट कलर में, और at a distance of thousand miles उन्होंने ऑस्ट्रेलिया का मैप दिखाया ग्रीन कलर में, और उन्होंने इंडियन यूथ को एड्रेस करते हुए कहा कि यू आर here, मतलब जहाँ वाइट कलर था, और ग्रीन कलर की तरफ दिखा लिखा कि योर फ्यूचर लाइज देयर। तो मौलाना ने कहा कि ऑल ऑफ अ सडन मेरे जहन में बात आई कि आ, मौत से पहले हम इस दुनिया में हैं, we are in this world, but हमारा फ्यूचर जो इटर्नल फ्यूचर है that lies in the hereafter. So we should be concerned not about this world, but we should be concerned about our eternal future which lies in the hereafter. तो मारिफत यही है कि हम उसको रोज़ जो है हम लेसन्स डराइव कर सकें, हमारी जो ज़िंदगी के आसपास जो एनवायरनमेंट है उससे हम क्या लेसन्स निकाल सकते हैं एज स्पिरिचुअल फूड। लेकिन वो तभी हो सकता है जब हमारी मुस्बत अप्रोच हो, हमारा रिएक्शनरी एटीट्यूड ना हो और हमारे अंदर एक दूसरे के लिए खैर ख्वाही वाली एक एक एटीट्यूड हो, तभी हम मारिफत अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं। आप ये आखिरी सवाल आज के प्रोग्राम का कि मौलाना हक की तलाश के लिए निकले और कई स्टेजेस से वो गुज़रे, तो आपा मैं चाहूँगा कि आप कुछ उन स्टेजेस के बारे में बताते हुए इस सेशन को आप ख़त्म करें। आज सारी बातें तो नहीं हो सकती, हम आपको फिर से रिक्वेस्ट करेंगे कि इसके कुछ और एपिसोड्स भी आप करें, पर आज सेशन के ख़त्म होने के लिहाज से ये आखिरी सवाल मेरा आपके लिए।
तो असल में जो पहले आया है कि वो ऐसा हालात थे वहाँ के कि बाहर तो सियासी माहौल था पूरा, पूरी पूरी muslim वर्ल्ड में सियासी माहौल था और घर के अंदर वही शेर शायरी यही सब माहौल था। तो असल जो मार्फत वाला दीन जो है ना वो कहीं नहीं था। तो जब मदरसे से निकले, जब मदरसतुल इस्लाह से जब निकले तो उनको लगा कि मदरसतुल इस्लाम में एक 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 चीज़ है जिसको नज़्म quran कहते हैं। तो मौलाना हमीदुद्दीन फ़राही ने ये तसव्वुर, ये थियरी दी थी नज़्म quran की। तो उन्होंने कहा कि नज़्म quran जो है वो फ़हम quran की कलीद है, यानी quran की हर वर्स जो है अपनी पिछली वर्स या अपनी उसके बाद आने वाली वर्स से रिलेटेड है। तो यही इसी पर वो मदरसे में बाकायदा हरदम बहस होती थी। तो ये सारी चीज़ें रेलेवेंस और इरेलेवेंस तलाश करते करते लोगों को लगता था, बहुत ही फैसिनेटिंग आइडिया लगता था कि ये इस तरीके से हम quran को समझ सकते हैं कि उसका क्या रेलेवेंस है पिछली वर्ष से और अगली वर्ष से। तो वो कहते थे तमाम वर्सेस पिछली वर्ष और अगली वर्ष से रिलेटेड हैं। तो लेकिन जब बाहर निकले तो उनको लग उस उस वक्त तो उनको लगता था कि जो कुछ वो समझ रहे हैं वही वही हकीकत है। लेकिन जब बाहर निकले तो उनको लगा कि मिस्टरों की दुनिया में एक मौलवी बनकर मैं रह गया और जो नई दुनिया थी, जो लोग घर में भी जो लोग इंग्लिश एजुकेटेड लोग थे, बाहर भी थे, तो वो जो तरह तरह के जो सवालात पूछते थे उसका कोई जवाब नहीं बन पाता था। मतलब quran का रेलेवेंस मौजूदा जो हालात हैं उस उससे क्या है वो उनको समझ में नहीं आ, आता था। तो बहुत ही कन्फ्यूज़न का शिकार हो गए। बहुत दिनों तक मतलब नमाज रोज़ा तो कर रहे थे, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे थे कि इस मज़हब का हमारी दुनिया से ताल्लुक़ क्या है, तो ख़ारजी दुनिया से इसका क्या रब्त है। वो रब्त पर वो पूरा मदरसे ही कायम था ना। तो जो एक्सटर्नल वर्ल्ड है, बाहर की दुनिया है, उसके जो मसाइल हैं उससे उसका क्या ताल्लुक़ है। जो जदीद सैलाब हुआ है, जो एथिज़म का सैलाब और वेस्टर्न कल्चर का सैलाब, तो ये इसका हल हमारे पास क्या है। तो वो उसमें कुछ उन्होंने वहाँ से नहीं सीखा, तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। यहाँ तक कि एक आर्टिकल में लिखा, मजहबी जो तबका था कि उसने कोई हल पेश नहीं किया कि जो हमारे सारे मसाइल हैं उसका हल क्या है, quran के quran क्या हल बताता है। तो उसी पर उन्होंने एक आर्टिकल में लिखा था कि मजहबी तबके ने अपनी अक्ल को मज़हब के डिब्बे में बंद करके दयार आसमानी को पार्सल कर दिया है। यानी वो अपने अक्ल का कोई इस्तेमाल नहीं करते, बस जो रिवायती तौर पर चला आ रहा है जो तसव्वुर, बस उसी में वो रहते हैं और कुछ नहीं सोचते कि जो हमारे मसाइल हैं उनको हल कैसे किया जाए। तो ये इतना ज़्यादा सोचते थे ना, असल में इस वजह से इतना ज़्यादा सोचा, इतना ज़्यादा सोचा कि कि उसके बाद ज़िंदगी बिल्कुल बदल गई। उन्होंने सोचा जैसे बिल्कुल इमाम गज़ाली की तरीके से, उन्होंने भी पहले बहुत बड़े फ़िलासफ़र थे, फिर उनको लगा कि कुछ इसमें जो मार्फत वाला सामान तो इसमें है नहीं, उनको कोई मार्फत नहीं मिलती, फिर वो तसव्वुफ़ की राह राह में चले गए। तो इसी तरीके से मौलाना जो है वो वो निकल पड़े घर से, कहीं जंगल में जा रहे हैं, कहीं सहरा में जा रहे हैं, पैदल चल रहे हैं, ना साथ में खाना ना पानी, हलक सूख रहा है, चले जा रहे हैं। और हरदम ये शेर पढ़ते थे, खुदावंद तू कब आएगा, मैं कब तक तेरे आने का इंतज़ार करूं। यही पढ़ते पढ़ते लाहौर चले गए। जेब में पैसा नहीं, शायद पंद्रह रुपया था, तो ग्यारह रुपये का टिकट मिला था शाहगंज से, शाहगंज तक पैदल गए। पैदल बड़िया से चार पांच स्टेशन है, वहाँ तक पैदल गए। तो और फिर उसके बाद शाहगंज से टिकट लिया।
तो उसमें ये शेर पढ़ रहे थे। उस ज़माने में शेर शायरी का बहुत ज़्यादा ज़ोर था। चला है शौक़ बेखबर जुनून में जानिए किधर, न कोई मंजिल सफ़र न कैद कुछ मुकाम की। तो इस तरीके से गाड़ी में बैठ गए, जेब में पैसा भी नहीं था। फिर वहाँ जब पहुँचे तो वहाँ कुछ समझ में नहीं आया कि अब क्या करें, किधर जाएं। तो वहाँ पर ऐसा लगा कि कहीं कोई इंजन शंटिंग कर रहा था, तो ऐसा जी चाह रहा था कि उसी में कूद जाएं। तो फिर उसके बाद लग उसमें लिखते हैं, उन कुछ चीज़, काफ़ी चीज़ें लिखी हैं मौलाना ने, मुकम्मल बायोग्राफी नहीं है लेकिन काफ़ी चीज़ें लिखी हैं। तो ऐसा उनको लगा कि जैसे कोई पकड़ के उनको खींच रहा है। तो फिर वहाँ से स्टेशन से बाहर निकले। अब ऐसे ही सड़क पे चल रहे थे, कोई जान न पहचान। अब कोई कोई नौजवान कहीं जा रहा था सूट बूट में, सूटेड बूटेड, तो उससे पूछा तो आप क्या काम करते हैं? तो उसने कहा मैं किसी बैंक में काम करता हूँ, कह के चला गया। फिर देखा तो वहाँ एक मस्जिद थी, उसका नाम था ऑस्ट्रेलिया मस्जिद। तो वो ये कोई मोहम्मद बख्श ऑस्ट्रेलिया गए थे, वहाँ से आए थे, तो उन्होंने एक मस्जिद बनाई थी, रे, ये रेलवे स्टेशन के पास थी। तो वहाँ अपना सामान वामान रखा, फिर पैदल चलना शुरू कर दिया। तो फिर अल्लामा इकबाल का मकान सामने आया म्योर रोड पर। फिर वहाँ वही खुदावंद तू कब आएगा, खुदावंद तू कब आएगा, यही कह के चलते चले जा रहे थे। जब बहुत प्यास लगी तो एक नल पे देखा, तो नल चलाया, हैंड पंप, पानी नहीं निकल रहा था। वो टोटी वहाँ की बंद थी और वो पानी जो है मस्जिद के हौज़ में जाता था। तो कोई साहब आए, कुरैशी, नाम पूरा याद नहीं उनको, कोई कुरैशी आए तो उन्होंने कहा कि ये टोटी बंद है इसलिए पानी यहाँ नहीं आ रहा है। टोटी खोली, फिर वहाँ पानी पिया, फिर कुरैशी जो है वो अपने घर ले गए। तो 10-15 दिन वहाँ उन्होंने अपने पास रखा। फिर वो टेलर थे, तो वो एक टेलरिंग शॉप थी वहाँ पर माल रोड पे, जो कि जिसका अब शाहराह क़ायद आज़म कही जाती है। तो वहाँ पर टेलरिंग शॉप में एक बहुत बड़ा सा वो था, बी लीला राम एंड सन्स का बोर्ड लगा हुआ था। वो वहाँ गए कि इनको कुछ टेलर का, टेलरिंग का कुछ काम वाम दिलाएं। तो वहाँ पर एक टेलर मास्टर से बात हुई, तो उसने शक्ल देखी तो कहा कि ये तो कोई अच्छे ख़ानदान का लड़का है, लग रहा है कुछ घर से नाराज़ होके भाग आया है, तो इसको टिकट पैसा दिया, पैसा तो था ही नहीं, पैसा दिया, फिर कहा कि ले जाके इसको स्टेशन पर बैठा दो, टिकट ख़रीद के घर चला जाए। तो इस तरीके से वो घर वापस आए। लेकिन वो जो जज्बा था वो वही बा-, जा-, बाकी रहा कि खुदावंद तू कब आएगा, खुदावंद तू कब आएगा। फिर उन्होंने कहीं पढ़ा कि स्वामी विवेकानंद कन-, कन्याकुमारी गए थे, वहाँ उनको सच्चाई की दरियाफ्त हुई थी, तो वो कन्याकुमारी चले गए।
फिर क्योंकि वो समझे कि वहाँ कहीं शायद सच्चाई मुझे मिल जाए, और वहाँ तक चले गए जहाँ स्वामी जी बैठे थे और उनको सच्चाई मिली थी। तो फिर उसके बाद वहाँ से जब वापस आए तो केरला के स्टेशन पर वहाँ उनको एक पादरी मिला। पादरी काफ़ी उसने अपनी क्रिश्चियनिटी के बारे में बातचीत की। फिर जब बातचीत करने के बाद वो जाते हुए ना एक पैम्फलेट दे गया, तो पैम्फलेट बहुत अच्छा छपा हुआ था। तो वो यहाँ से उनको आइडिया मिला कि हम भी ऐसा ही करें कि islam के बारे में, islam को इंट्रोड्यूस करने के लिए छोटे-छोटे खूबसूरत पैम्फलेट हमारे पास, लीफलेट हमारे पास होना चाहिए। तो इस तरीके से वो दावत का आइडिया, दावत का आइडिया तो पूरे माहौल में कहीं था ही नहीं। तो यहाँ से उनको आइडिया मिला कि दावत को इस तरीके से लिटरेचर के ज़रिए से हमें करना चाहिए। तो ये सब बाद में मटीरियलाइज हुआ, लेकिन वो आइडिया आया उस वक्त उनको समझ में। तो फिर वहाँ से आने के बाद ये सारा जो सब घूमे, उसके बाद उन्होंने फिर पढ़ाई शुरू की। तो जब घूमने फिरने से जब उनको जिसको रियाज़त का लफ्ज़ बोलते हैं सूफ़ीज़्म में, तो वहाँ अभी कुछ उनको तशफ़ी बख्श कोई जवाब नहीं मिला। तो फिर उन्होंने पढ़ना शुरू किया। तो पहले तो सारी अरबी किताबें पढ़ डाली, तफसीर की, हदीस की, जो भी किताबें अवेलेबल थी लाइब्रेरी में। फिर उन्होंने अंग्रेज़ी पढ़ना शुरू किया ये तो उसके बाद उनको जो है समझ में आया कि islam का जो जो उन्होंने जो मदरसे में जो islam मिला था और अब जो उन्होंने अरबी किताबों से islam पढ़ा और अंग्रेज़ी पढ़ी, तब जाके उनको islam की डिस्कवरी हुई। और फिर उसके बाद उन्होंने एक हकीम अब्दुल हम अब्दुल हकीम अंसारी एक थे, तो उनके हाथ पर उन्होंने दोबारा जाके इस कलमा पढ़ा और दोबारा islam कबूल किया, क्योंकि बीच में जो कन्फ्यूजन का शिकार हो गए थे तो उसकी वजह से। और एक बीच में वो पपीता का पेड़ भी था मस्जिद में, वहाँ जाकर रोते थे कि खुदावंद तू कब आएगा, आंसुओं के साथ। ये किताबें भी उन्होंने आंसुओं के साथ पढ़ी थी। तो इस तरीके से खुदा की मार्फत मिली उनको, उनको दिल में उनको सुकून मिला और उनको लगा कि islam को उन्होंने जान लिया है। उनकी तालीम तो उन्होंने कभी किताबें पढ़ना, स्टडी करना, ये तो हमेशा सारी ज़िंदगी एक स्टूडेंट की लाइफ जिया, लेकिन वहाँ से उनको एक वो हो गया कि हमें इल्म के ज़रिए से और गौर फ़िक्र के ज़रिए से हमको islam का जो है सही आ, इस, इस सही islam हमको सच्चा islam जो है मिलेगा हमको, जिससे दुनिया के भी मसाइल हल होंगे और आखिरत में खुदा की मार्फत के ज़रिए से जन्नत में जगह मिलेगी। तो ये उनको वहाँ से क्लियर हो गया।
जी।
अब आइडियालॉजी जो है हम फिर दूसरे सेशन में करेंगे।
जी। इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह आपा, आज Maulana Wahiduddin Khan साहब की जन्म की तारीख पे आपने हम सबको इंटेलेक्चुअली रिचार्ज कर दिया। और आपा मैं यही कहूँगा कि सही मायने में तो हम CPS मेंबर तभी कहलाएंगे जब हम मौलाना की टीचिंग्स को पॉजिटिवली फॉलो करेंगे और जो उन्होंने टारगेट दिया है हम सबको कि globally as one united CPS team we are able to present the peaceful and the spiritual message of Quran to entire mankind. तभी हम सही मायने में CPS मेंबर्स कहलाएंगे। जज़ाकल्लाह आपा, thank you so much for doing this amazing session today. So before we end today's session, one important release of Maulana Wahiduddin Khan Sahab book today on January 1st, 2023. Uh, this is a, a relaunch of the book, The Life of Muhammad, Wisdom and Spiritual Legacy of the Prophet uh, by Maulana Wahiduddin Khan. Uh, ये ट्रांसलेशन Prof. Farida Khanam ने ही किया है। ये किताब uh, कई और लैंग्वेजेस में भी अवेलेबल है, जैसे फ्रेंच, Urdu, मराठी। तो इसको नए अंदाज में डॉक्टर सानी हसनैन खान साहब ने पब्लिश किया है। तो मैं उन्हीं से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इसको लॉन्च करें आज के दिन। डॉक्टर साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बहुत खुशी हो रही है इस किताब को लॉन्च करते हुए, the life of Muhammad, wisdom and spiritual legacy of the prophet. ये किताब पहले Urdu में शाये हुई थी पैगंबर इनकलाब के नाम से, फिर प्रॉफिट ऑफ रेवोल्यूशन के नाम से आपा ने ट्रांसलेशन किया। And this is one of the earliest books. Eighties में ये किताब मौलाना ने लिखी थी और Urdu किताब पैगंबर इनकलाब पे भी अवार्ड मिला था, सीरत अवार्ड। और जब इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ तो इंग्लिश ट्रांसलेशन पे भी सीरत अवार्ड मिला आ, पाकिस्तान से। और ये बहुत ही अहम किताब है इस लिहाज से कि जो आम तरीक़ा है सीरत की किताबों का, वो ये होता है कि उसमें पुराना जो पैटर्न है सीरत निगारी का, वो ये है कि वाक़यात, ख़ास तौर से जो जंगी वाक़यात होते हैं, चूँकि उस ज़माने में जो किताबें लिखी जाती थीं वो जर्नल्स और किंग्स वगैरह की लिखी जाती थी।
जी। हम्म। जी जी।
तो वही पैटर्न सीरत की किताबों पर भी में भी आ गया। तो बेशतर किताबें जब आप पढ़ेंगे सीरत की, प्रॉफिट की बायोग्राफ़ी की, तो उसमें यही पैटर्न होगा कि उसमें आ, सारे वो वाक़यात हैं जो कॉन्फ्लिक्ट से ताल्लुक़ हुआ और इंफॉर्मेशन है यानी एक तरीक़े से। लेकिन मौलाना की ये जो किताब है द लाइफ ऑफ मोहम्मद, ये एक अलग तरह की किताब है। इसमें मौलाना ने प्रॉफिट के मिशन को वाज़ेह किया है।
जी। जी।
जो थोड़ी बहुत कॉन्फ्लिक्ट वगैरह हुआ वहाँ, वो सब एक वक्ती चीज़ थी यानी, लेकिन जो मिशन था प्रॉफिट का, दावत और मारिफ़त का मिशन, उसको वाज़ेह किया है बहुत ही अच्छे अंदाज़ में।
हम्म, जी।
इसमें कई ऐसी बातें हैं जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का जो मिशन था उस पर फोकस।
जी। माशाअल्लाह।
मैं एक हदीस जो मैं अभी देख रहा था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को बहुत अच्छे अंदाज़ में समराइज़ करती है, वो मैं पढ़ता हूँ।
जी।
ये हदीस है, nine things the Lord has commanded me, fear of God in private and in public, justness justness whether in anger or in calmness, moderation in both poverty and affluence, that I should join hands with those who break away from me, and give to those who deprive me, and forgive those who wrong me, and that my silence should be meditation, and my words remembrance of God, and my vision keen observation.
जी, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
तो इससे अंदाज़ा होता है कि ये किताब किस नौइयत की है और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन था, दावती मिशन, वो इस किताब से वाज़ेह होता है।
जी। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह,
तो अल्लाह ताला जज़ाय खैर दे जिन लोगों ने इसको पब्लिश करने में तआवुन किया।
आमीन। जी। Okay, thank you so much doctor साहब। So we will end today's session. We'll be back next Sunday at 10:30 a.m. Thank you.